हाई हेलो एब्रीबडी वेलकम डूमेशी एनल इट्समीट अरो 313 कैसे हैं आप सब लोग आज हम देखने वाले हैं पर्सन ओन यूर माइंड क्या है उनके क्रण फिलिंग देमोशन्स एंड प्लस उनका नेक्स्ट मॉव क्या होगा तो इट्सक्रिप्शन में आपको डियल मेंशन मिल जाएंगी चेक कर लीजिएगा आपका सिच्वेशन जाहे उनके साथ जैसा भी चल रहा है अपने करना यह है कि अपनी इनर्जी स्कून के साथ अलाइन करना है पोस्टिव रहना है तो लेट सी थैंक यू सो मच काई फॉर सुपोर्ट आप जितना सुपोर्ट करेंगे जितना एक्टिव रहेंगे आपके लिए रिडिंग्स आती रहेंगी देखते हैं जो भी परसन आपके मारेंड में है उनके अकरन फिलिंग दने मोशन क्या है लास्ट विमें नेक्स मॉफ भी देखाँ निए सबसे पहले और एकल से देखेंगे वीवर्ट के मारेंड में जो भी परसन है वो इस ट्रेंग करेंट लिए क्या फील कर रहे हैं इस परसन की एज यहां डेट ऑफ पर थो सकती है एट लाइफ पाथ नंबर भी हो सकता है डेट ऑफ पर थो सकती है वी हैफ 12 इस बाउंडरीज नमबर 12 और 3 इस अलसो इंपॉर्टन मुझे लाग रहे हैं यहां पर गाईज इस परसन को फील होता है कि जैसे आपने इस परस होता है कि शायद आप लोगों इस परसन को सुरंडर कर दी है आपने इस परसन को सुरंडर कर दी है इस रिलेशनशिप को सुरंडर कर दी है और आपकी तरफ से आप इस परसन की तरफ कोई भी इंटरस्ट नहीं है क्या पर आप लोगों इन से बिल्कुल बात नहीं करना चा इस परसन से, because हो सकते है, इनको ये भी फील होता है, कि शायद कहीं न कहीं से इस इंसान ने आपकी लाइफ में नेगटिव इटेंशन को क्रियेट किया है, और obviously किया भी है, that's why आप लोग अपने आपको इस ताइम काफी ज़्यदा boundaries में बना के रखा हुए आप लोगों ने, like boundary ऐसी भी हो सकती है, हो सकते है आपने इनको block किया हुए, otherwise इतनी ज़्यदा healthy boundaries बनाई हुए है कि ये इनसान easily आप से बात नहीं कर सकते, इनको लग रहा है, आप अपने आपको protect कर रहे हो, आपके अपने लिए जो चीज बैटर है, आप वो कर रहे हो, अपने आपको आपने बहुत अच्छे से safe किया हुआ है, yes, और ये इनसान को ये सारी situation जो है, जेट उफ पर्थ हो सकती है, नमबर 6 भी कुछ लोग के लिए important दिख रहा है, 38 ये 36 भी कुछ लोग कि यहां पर age हो सकती है, आपकी यहां फिर इनकी, 25 स्टार्ट साइन दिख रहा है, अभी तक मुझे बहुत strong, एरिस लिए सेटेरियस की एनरजी है, yes, बट ये जो भी इनसान है ये आपको भूल नहीं पारे, आप चाहे जितने टाइम से भी आप लोग चाहे अपने आपको प्रोटेक्ट कर लो इस परसन से, यहां फिर आप अपनी बाउंडी बना लो, यहां फिर आपने इनको ब्लोग भी किया वे ना, लेकिन स्टिल ऐसे लाग रहा है, ये इनसान ना सरंडर नहीं कर पारे, आपको भूल नहीं पारे, आपके इस कोनेक्शन को अपने दिमाग से निकाल नहीं पारे, that's why ये इनसा इस कोनेक्शन को किसी भी तरह से प्रटेक्ट करना चाते हैं, लेकिन इनको लगता है, आप प्रटेक्ट अपने आपको करना चाते हैं, इस टाइम, आपके लिए सबसे पहले आप खुद माईने रखते हो, ये इस परसन फील्स कि आप लोग जो हो ना, ऑप अपने आपको होना जितना भी ज़्यादा उतना ज़्यादा इस person पे pressure बनता जा रहा है एक burden सा बनता जा रहा है इनको लग रहा है जितना ज़्यादा आप अपने उपर एक boundary बनाई हुई है या पिर आपने आपको restrict किया हुए कि आपने इस person से कोई connection नहीं रखना उतना ज़्यादा ये person पे एक stress है एक burden है जिसको ये release करना चाते हैं क्योंकि ये बूल नहीं पा रहा है अपने mind से ये इनसान जो भी इन्हों ने आपके साथ किया उसको बुला नहीं पा रहा है क्योंकि कहीं नहीं से इस इंसान से गलती हुई है गलती में नहीं कहुँँगी गलतीयां कहुँगी कुछ न कुछ गलत किया इस इंसान ने बहुत ज्यादा too much हो सकता है किया है that's why आप लोग अपने आपको जो है ना protect करने की पूरी कोशिश कर रहे हो लेकिन ये इंसान रिष्टे को protect करना चाते हैं आप आप सो डबल थ्री की एनर्जी काफी स्ट्रॉंग दिख रही है 33 भी कुछ लोगों की एज यहां पर rate of path हो सकती है ये energy भी आ रही है bottom of the rack हमारे पार severity की energy या 41 it means कि इस परसन को feel हो रहा है कि जैसे आप लोगों ने इस इस परसन की बिल को ज़रूरत नहीं रही है येस इनको आपकी ज़रूरत है बड़ आपको इनकी ज़रूरत नहीं है because you guys are totally depend on yourself अब आप इस परसन पर depend नहीं का रहे हैं 41 आपकी इनकी एज भी हो सकती है अधर्वाइस कुछ लोगों की ज़रूरत नंबर 5 इंपॉर्टन दिख रहा है 35 कुछ लोगों की एज हो सकती है yes आप लोग इस राइम अपने इमोशन को अच्छे तरीके से कंट्रोल कर चुके अपने उपर आपका सेल्फ कंट्रोल बड़ा अच्छा बन चुका है yes because यह आप हमारे पास queen of the moon की एनरजी है it means इस परसन को पता है कि आप अपने इमोशन को कंट्रोल करने का जो एक art है वो बड़ा अच्छे से सीख चुके हो that's why अपने अपने आपको एक shell में, एक hole में, एक bubble में आप लोग ने अपने आपको protect किया हुआ है बंद किया हुआ है आपने, boundary बनाई हुई है जिसको यह इनसान क्रोस निकर सकता until or unless यह person आपके साथ pure now yes now let's see from the tarot person on your mind, क्या है उनके current feelings and emotions person on your mind, currently कैसा feel कर रहे है we have some addition energy, यह इनसान जो भी है यह आपको manifest कर रहा है, definitely और यह इस connection में हर चीज़ को magically way में change करना चाते है और उसी चीज़ के लिए इस time planning कर रहे है we have night of sword, काफी impulsive हो रहे है अपने आपको control नहीं कर पा रहे है और मुझे लग रहे है, यह इनसान किसी ना किसी तरह से आपको manipulate करने की दुबारा से कुछ ना कुछ कोशिश भी कर सकते है और करना भी चाते है, without justice ताके आपके और इनके दर्मियान चीज़े जो है वो balance out हो सके है और अब मुझे लग रहे है यह person definitely कुछ ना कुछ ऐसा action लेंगे कुछ ना कुछ ऐसा आपके साथ रिश्टा create करेंगे जो यह person करना चाते हैं जिससे आपके और इनके दर्मियान एक अच्छा balance बन सके equal given take जो है आपके दर्मियान relationship में create हो सके because यह अपने आपको control नहीं कर पा रहे पहले भी इस इनसान ने जल्दबाजी से काम लेकर आपके साथ रिश्टा खतम किया है बट अभी यह जल्दबाजी से काम लेना चाते हैं इंपलसी वो रहे हैं अपने आपको control नहीं कर पा रहे बट साथ ही साथ यह इनसान जो है इस time feel करते हैं कि इनको समझदारी के साथ भी चीज़ों को handle करना पड़ेगा realistic होकर चलना पड़ेगा क्योंकि यह इनसान किसी illusion या delusion में रहकर अब आगे रिच्ता आपके साथ नहीं चला सकते क्योंकि आपने अपनी boundary बना लिया और आप अपने emotions को इस person से regarding जो भी है वो control कर चुके हो पहले आप obviously emotional थे और आप express कर देते थे बट right now इनको लगता है कि अब आपने emotions का हर control अपने हाथ में ले लिया है that's why वो सोच समझ के इनको जो भी करना है वो करना पड़ेगा अगर जल्द बाजी में किया तो चीज़े फिर दोबारा जो है वो काफी बुरे तरीके से damage होंगी इसलिए विदा मेडिशन ये इनसान कुछ ऐसा करने के बारे में ट्रिक सोच रहे है जिससे एक तो आपके साथ सब कुछ ठीक भी हो जाए चीज़े खराब मी ना हो और अच्छा balance भी बन जाए विदा जस्टिस ही इनसान आप आपके साथ फेरली चीज़ों को लेकर चलना चाहते है कुछ लोगों के दर्मियान हो सकते है आपका कोई legal issue चल रहा है legal matter चल रहा है यहाँ पर इस person की अपने life में कोई legal matter चल रहा था जिसकी वज़ा से शायद इस इस इनसान ने आपको चोड़ने में जल्दी की और आप इनको फीड हो रहा है कि इनने गल्ती कर ली इनको इसा नहीं करना चाहिए था बिकॉस कहीं नहीं कहीं इंसान अपने कर्मा भी डील कर रहे है येस but with the night of sport ये इनसान जो है वो बहुत जल्द मुझे लगता है आपकी तरफ एक्शन लेंगे येस और एक अच्छा एक्शन मुझे दिख रहा है because five of wands की energy it means कि आपके कुछ ना कुछ conflicts रहे हैं एक दुसरे के साथ arguments रहे हैं एक दुसरे के साथ कही ना कही ये बहुत hot talk हुई है ये नो गर्मा गर्मी वाला हुआ है temperament lose हुआ है दोनों का कही ना कही तो इन सारी चीज़ों को ये इनसान जो है सोट आउट करना चाते हैं क्योंके with the justice ही आप चाते हैं balance बने क्योंके आपके जगरे बहुत ज्यादा past मेरे हैं और कुछ लोगों के दर्मियान हो सकता है लोगों का interference भी रहा है that's why आपका रिष्टा जो है वो इनके साथ बना नहीं था और अगर आपकी शादी भी हुई थी इस इनसान से तो मुझे लगता है दूसरों लोगों के interference की वज़ा से वो आपका रिष्टा यहां तो divorce तक बात अभी चल रही है पहुंच रूकी है यहां फिर separation चल रहा है इस परसन से आपके husband या wife से आपका yes we have 10 of pentacles बट यह जो भी परसन है with the 10 of pentacles आपके साथ जो है union करके आपके साथ एक अच्छी family बनाना चाते हैं आपको security देना चाते हैं आपको financial security देना चाते हैं और आपके साथ happily रहना चाते है with the six of pentacles right now this person really feel कि इनको balance करना है हर हाल में और balance करेंगे आपके साथ अच्छा रिष्टा तभी चला पाएंगे और अगर यह अपनी तरफ से अच्छे investment करेंगे तभी आप इनके साथ जो है दुबारा से रहने के लिए जो है agree करोगे इनको दुबारा chance भी तभी मिलेगा जब यहुद अपनी तरफ से effort पुट करेंगे equal give and take होगा one sided connection already past में रह चुका है आपका पट इनको feel हो रहा है अब आप one sided connection में बिल्कुल भी नहीं जाओगे अगर यह person अपनी तरफ से input देंगे अच्छा invest करेंगे इस connection में आपको security देंगे आपको special feel करवाएंगे या आपके साथ जो है equal giving and receiving का connection रखेंगे तब ही आप इनके साथ आगे agree करोगे family बनाने के लिए शादी करने के लिए यहाँ even के जो रिष्टा खराब चल रहा है उसको भी सही करने के लिए otherwise इनको लगता है चीज़ें यहाँ पर नहीं ठीक होंगी because फिर at the end वही होगा difference of opinion होगा और आपस में arguments चलते रहेंगे और फिर रिष्टा दोबारा खराब होजेगा यहाँ तो खतम होजेगा जो यह आप चाते नहीं इसलिए इनसान manifest कर रहा है क्योंकि यह आपको अपनी life में चाते है नंबर 6, 5, 10, 1, 11, 2, 1 important दिख रहा है triple one काफी important दिख रहा है कुछ लोगों की side से otherwise 25, 21, 26 age यहाँ date of birth हो सकती है yes, Taurus, Virgo, Capricorn की energy काफी strong दिख रही है Gemini and Virgo is very strong, Libra is very strong otherwise Aries, Leo, Sagittarius की energy भी यहाँ पर है yes, let's see more one more card person on your mind, okay we have it's a hangman, right now यह person काफी जदा stuck हो चुके हैं यहाँ पर भी surrender की energy है और hangman भी कहीना कहीं surrender की बात करता है तो यह इंसान आपको अपने mind से निकालने पार है इसी वड़ा से इनको लग रहा है कि इनको ना अपने mind को change करना पड़ेगा आपके साथ रिष्टा रखना है तो आपे stuck तो हो चुके हैं इनकी life आगे move नहीं कर रहे है यह person इस टाइम अपनी life में hang हो चुके है एक ऐसी situation में चल रहे है जहां से इनकी life में ना तो पीछे जा रही है ना ही आगे बढ़ पा रही है that's why यह अपनी thinking को change कर रहे है जिससे आप लोगों के साथ इनका रिष्टा जो है वो strong बन सके yes because this person is still stuck on you and also इनको यह भी feel होता है कि इनको जो है ना कहीं कहीं sacrifice करना पड़ेगा आपके साथ compromise करना पड़ेगा तरिष्टे को ठीक करने के लिए विदा page of wants काफी साथ है यह person को आप inspire कर रहे है और that's why मुझे लाग रहा है इस person की तरफ से बहुत जल्दी आपको good news मिलने वाली है with the lovers कुछ लोगों के पास हो सकता है यह feel करते हैं आपके पास choices है there are a lot of people जो के आप में interested हो सकते हैं यहाँ पर जो लोग आपको चाहते हैं इनको यह भी feel होता है और इनको लगता है कि आपके पास lovers में choices है like आपके पास relationship रखने के लिए choices है और इनको अगर आप अपनी तरफ से इन्होंने कुछ ठीक ना किया तो definitely आप किसी और को choose कर लोगे जो आपके पास second choice है so that's why यह बिल्गुल भी नहीं चाहते है कि आप किसी और को choose करो तो यह इनसान मुझे लग रहे है बहुत जल्दी आपके तरफ good news लेकर आ रहे है और अपना changing behavior जो है आपको show करेंगे ताकि आपके दनम्यान जो है वो एक अच्छा romantic connection जो है वो create हो सके so यह person जो भी है guys यह आपको relationship आपके साथ continue करने के लिए आपको message definitely इस time करना जाते है yes because काफिज देपली एक तो इनको आपकी तरफ attraction हो रही है deeply affection हो रही है और यह जो भी person है यह आपके साथ intimacy feel करना चाते है आगे भी इस connection में that's why मुझे लग रविदा page of wants आपको inspire करने के लिए आपको impress करने के लिए आपसे contact करेंगे और कहीं न कहीं है इसान कुछ न कुछ आपको flirtious कोई message भी forward कर सकते है यह भी energy दिख रही है it's a quite interesting and romantic energy पाइदावे so number 6 is important, number 12 is important 12-12 गी energy काफी important दिख रही है otherwise 12 and 21 mirroring number भी आपको show हो सकते है because यह energy दिख रही है कि यहां पर बहुत सरे लोग ऐसे हैं जो किसी spiritual connection में है whatever, चाहे वो twin है, चाहे वो soulmate का है but Pisces is very strong Gemini की energy बहुत दा strong दिख रही है Libra Aquarius, Libra is very strong, Aquarius भी हो सकता है but यहां पर Taurus, Virgo, Capricorn की energy भी बहुत दा strong दिख रही है yes so double six की energy भी काफी important दिख रही है obviously six हमारे पास soulmate and past life का connection का number होता है तो कहीं न कहीं इंसान को feel होता है आपके साथ एक deeply, एक बहुत ही ज़्यादा attraction वाला connection so let's see more, then मैं देखूंग इनका next move person on your mind, currently कैसा feel गय रहे है we have as a life partner, yes जो भी इनसान है ना, ये आपके साथ एक stable romantic connection जो है वो बनाना चाते है और मुझे लग रहे हैं ये इनसान और आपके दर्मियान अगर long distance चल रहा है तो ये इस distance को remove कर दिना चाते हैं और आपको हमेशा के लिए as a life partner choose करना चाते हैं we have responsibilities, कुछ लोगों के दर्मियान हो सकते है आपके romantic life को इस person की duties जो है या फिर responsibilities जो है कही ना कहीं interrupt कर रही है या पिर इस इनसान का कुछ ना कुछ business या जो पैसी हो सकती है जहां से इस इनसान को आप से दूर रहना पड़ता है या पिर कहीं ना कहीं travel involved हो रहा है तो मुझे लग रहा है इस इनसान पे एक तो duties का burden है अपनी काम का burden है उस काम के burden से निकलना भी इनके लिए एक थोड़ा सा challenging है that's why कुछ ना कुछ time लग सकता है we have love language quality time ये जो भी इनसान है ना ये आप लोगों के सामने definitely इस बात को witness करना चाते है कि ये इनसान आपके साथ काफी ज्यादा जो है वो loyal है romantic है और आपके साथ जो है वो एक अच्छा connection बनाना चाते है we have guided step to great love ये person जो भी आपके साथ एक करिश्टा ऐसा बनाना चाते है जिसको ये आगे लेकर जा सकें क्योंके इनको लगता है आपके साथ spiritual connection है और एक रास्ता भी इनको ऐसे लगता है कि आपसे मिलने के बाद इनको मिला है कि जो इनको बहुत ज़दा spirituality की तरफ लेकर जा रहा है falling in love ये person को एक दम से ऐसे लगता है कि feelings जो है आपके लिए develop होई है उनको लगता है आप ही एक हो इनकी life में रहने वाले इनसान जो हमेशा रहोगे we have signs and clues कुछ ना कुछ इस person को universe जो है वो sign clues दे रही है विदा physical connection कहीना कि मुझे दिख रहेगे इनसान जो है ना feel करते है कि आप लोग two bodies हो ठीक है but once हो लो बट कहीना कहीन इनसान आपके साथ physical connection बनना चाते है और आपके साथ एक होना चाते है इनको लगता है एक sacred union होगी आप दोनों के दर्मयान जिसकी वज़ा से इनको universe भी कहीना कहीन signs and clues दे रहे हैं this person is feeling totally falling in love with you because इनको लगता है आप ही एक इनके लिए बने हो और आप ही के साथ हमेशा इस इनसान ने lifetime रहना है ठीक है यहां पर 10 of cups की energy भी आ रही है it means कि यह जो भी person है यह आपके साथ union चाते है और आपके साथ एक emotional and physical अच्छा connection जो है उसमें involved होना चाते है इस तर 10 of cups 10-10 की energy भी काफी important दिख रही है Cancer Pisces Scorpio की energy है यह union चाते है और मुझे लग नेक्स step में यह इनसान आपके साथ union करने के लिए और आपके साथ एक romantic आपके partner बने के लिए आप लोगों को definitely approach करने वाले हैं because इस person को आप से union करनी है और आपके साथ एक अच्छा जो है वो connection बनाना है as a life partner as a family member अब जान लेते हैं कि इनका next move क्या होगा person on your mind what will their next move we have it's a five of sword energy and then we have it's a four of ones definitely जो भी आपके दर्मियान clash रहे हैं ना guys यह जिस वज़ा से भी आप इस person से नराज हो यह इनों ने आपको जो है अनोय किया है यहां पिर एंगरी किया है यहां पिर किसी भी तरह से इस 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 आप लोगों की सुनी नहीं है आपके साथ arguments की है उन सारे जो भी आपके आपस में conflicts रहे हैं उसको resolve करने के लिए without four of ones यह इनसान आपसे reconciliation करने के लिए कोई ना कोई आगे move करेंगे within one month यहां पिर within four weeks दिख रहे हैं और कुछ लोगों के लिए four days का time भी हो सकता है but mostly मुझे energy यहां पर four weeks की दिख रही है probably इसमें time जो है वो one month का दिख रहा है मुझे yes तो यह इनसान जो है वो आपके साथ जितने भी conflict है जितने भी arguments होई हैं या जो भी आपकी कोई इन्होंने आपकी feelings hurt की है या पिर इन्होंने आपको जिस तरह से भी नरास किया है क्योंकि इसको पता है आप नरास हो तो आपको मनाने के लिए without four of ones सी इनसान आपसका reconciliation करेंगे आपको commitment देंगे marriage की commitment हो सकती है या पिर इस relationship को आगे continue करने की commitment हो सकती है जो के आपको next step में मिलने वाली है because यह इनसान आपसे दूर नहीं डैप आ रहे है और आपके दर्मयान जितना भी कोई आपसके conflict है आपसके issues हैं उनको resolve करने के लिए यह इनसान आपके साथ जो है वो finally next move में union में आ रहे हैं और करना भी जाते हैं जितना भी आपका आपसका कोई भी issues है ना उसको sort out करना चाते हैं fix करके आपके साथ एक अच्छी अपनी life को celebration में ले कर जाना चाते हैं लाइक यह person celebrate करना चाता है क्योंके यहाँ पे भी 11-11 की energy है आपसके स्ट्रोंग आ रही है so this is your reading I hope this will help you and resonates with you मुझे comment section में feedback जरूर दीजिएगा I will see you tomorrow, bye